इस दिवाली अगर आप भी भगवान के भोग के लिए कुछ अलग तरह की मिठाई ढूंढ रहे हैं तो ये रेसिपी आप ज़रूर ट्राई करिएगा। आज हम बनाएंगे Bina gas jalaye, बिना घी, बिना मावा के बहुत ही अद्भुत मिठाई जो कि देखने में जितनी शानदार लगती है, खाने में भी बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है। तो चलिए देख लेते हैं कि इसे कैसे बनाते हैं। पर उससे पहले दोस्तों अगर मिठाई पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। बहुत ही सुंदर मिठाई लगती है दोस्तों ये खाने में। इस दिवाली आप इसे ज़रूर बनाइएगा। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम यहाँ पर लेंगे काजू। तो मैंने एक चौथाई कप काजू लिया है। आप कोई भी ड्राई फ्रूट्स यहाँ पर ले सकते हैं या फिर इसके बगैर भी बना सकते हैं। इसी के साथ में एक चौथाई कप ही यहाँ पर चीनी डालेंगे। अगर चम्मच से देखें तो तीन से चार चम्मच के करीब चीनी यहाँ पर मैंने लिया हुआ है। तो अब इन दोनों ही चीज़ों को एकदम बारीक करके यहाँ पर पाउडर बना लेना है। एकदम फाइन पाउडर इसे इसका जो है तैयार करना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एकदम फाइन पाउडर यहाँ पर ये बन करके तैयार हो गया है। अब हमें क्या करना है कि इसके अंदर हम डालेंगे नारियल का बुरादा यानी कि डेसिकेटेड कोकोनट। तो यहाँ पर मैंने दो कप लिया हुआ है। तो वैसे तो इसे पीसने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, लेकिन अगर थोड़ा सा पीस करके इस मिठाई को बनाएंगे तो मिठाई का जो टेक्सचर है वो बहुत ही बढ़िया आएगा निकल के। तो दो कप के करीब ही मैंने इसे लिया हुआ है। आप सारी चीज़ें किसी कटोरी या कप से नाप करके ले सकते हैं। अब हाफ कप इसके अंदर हम मिल्क पाउडर डाल देंगे। इससे जो मिठाई है वो और भी ज़्यादा स्वादिष्ट बनेगी। सभी चीज़ों को एक बार हम यहाँ पर बारीक कर लेंगे तो बहुत ज़्यादा जो ये नारियल का बुरादा है वो बहुत ज़्यादा बारीक तो नहीं होता है, लेकिन थोड़ा सा पीस ज़रूर जाता है। तो इस तरीके का कुछ ये नज़र आ रहा है। बस इसे हम एक बाउल में यहाँ पर निकाल लेते हैं। बहुत ही जल्दी ये मिठाई बनती है दोस्तों, एकदम इंस्टेंट वाली मिठाई है। और जिसे भी आप इस मिठाई को बना करके खिलाएंगे ना तो यकीन मानिए वो आपसे ज़रूर पूछेगा कि आपने इसे कैसे बनाया है। तो बस यहाँ पर हम सारी चीज़ों को एक बाउल में डाल देंगे और थोड़ा-थोड़ा दूध यहाँ पर मिलाते हुए इसका एक डो तैयार कर लेंगे। तो ये जो दूध है वो पका हुआ है और नॉर्मल है, यानी कि ना ही ठंडा है और ना ही गर्म है। तो अब इसे हमें यहाँ पर देख सकते हैं ये जो डो है वो बन करके तैयार हो गया और बहुत सारा ऑयल इसमें से बाहर निकलता है क्योंकि हमने इसमें कोकोनट डाला हुआ है। तो अब इस डो को हम यहाँ पर तीन भाग में बांट लेंगे, लेकिन जो पार्ट है इसके छोटे बड़े करेंगे, यानी कि एक बहुत ही छोटा सा मैंने पार्ट रखा हुआ है, एक उससे थोड़ा सा बड़ा और एक सबसे ज़्यादा रखा हुआ है। अब जो सबसे ज़्यादा वाला भाग है उसमें हम येलो कलर डालेंगे और वैसे ही इन दोनों के ऊपर भी एक में हम ब्राउन कलर डाल देंगे और एक में ग्रीन कलर डाल देंगे। और इन सभी को इस तरीके से धीरे-धीरे हाथों से मसलते हुए इसका ऐसे डो तैयार कर लेंगे। जब तक हमारा ये डो तैयार हो रहा है तब तक आप जल्दी से वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को मेरे सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने तीनों के ऊपर ही कलर अच्छे से समेट दिया है और इस तरीके से रोल बना लिया है। तो पाँच पाँच बॉल यहाँ पर बन करके तैयार हुए हैं और अभी ग्रीन वाले को हमने नहीं बनाया है। तो अब एक बॉल ले लेंगे येलो वाला और उसे इस तरह से दबाते हुए हाथों से इसको हम एक लोटे का, जैसे लोटा होता है या कलश होता है, उसका शेप दे देंगे। बहुत ही आसानी से बन जाता है। आपको ऐसा लगेगा कि ये काफ़ी टफ है, लेकिन ये बहुत ही आसानी से बन जाता है दोस्तों। बस हाथों से बीच में इस तरह से आपको थोड़ा सा गैप करना है और उसके बाद साइड के इसके उठा उठा करके इस तरह से दबाते हुए आपको इसे कलश का शेप दे देना है। देखिए कितनी आसानी से ये बन भी गया है। और अब जो ये ब्राउन वाला बॉल है इसे हम इस तरह से रोल करते हुए थोड़ा सा इसे नारियल का शेप देंगे। जैसे नारियल होता है थोड़ा सा लंबा होता है और बीच में थोड़ा सा मोटा होता है, बस ऐसे ही हमें इसे बना लेना है।
एक बार आप इसे लगा करके देख लीजिएगा कि इसके ऊपर ये फिट आ रहा है कि नहीं, बस इसी तरीके से हमें इसे सेट करना है। तो आप देख सकते हैं बहुत ही आसानी से ये मिठाई बन जाती है दोस्तों और देखने में तो बहुत ही ज़्यादा अद्भुत लगती है। अब पत्ती कैसी बनानी है, छोटे छोटा पीस हम ऐसे लेते जाएंगे और हाथों से इस तरह से पत्ती भी बना लेंगे, जैसा कि आप देख सकते हैं वीडियो में। बहुत ही आसानी से बन जाता है दोस्तों, बिल्कुल भी इसमें टाइम नहीं लगता है बनाने में। और आप देख सकते हैं काफ़ी आसानी से इसकी पत्ती भी बन करके तैयार हो गई। बस इसी तरह से हम तीन दिन पत्तियाँ बना लेंगे और ये जो हमारा कलश बनाया है हमने, इसके ऊपर इस तरह से चिपका देंगे। बस हल्का सा इसे दबा करके चिपका देना है, ये अपने आप ही यहाँ पर ये सेट हो जाता है। बस बीच में यहाँ पर जो हमने ये नारियल बनाया हुआ है इसे भी इस तरह से रोल करके थोड़ा सा सेट कर लेंगे और इसके ऊपर हम इस तरह से बिठा देंगे। तो आप देख सकते हैं कितनी जल्दी हमारी ये नारियल यानी कि कलश वाली मिठाई बन करके तैयार हो गई है। और इसमें मैंने थोड़ा सा फूड कलर यूज़ किया हुआ है। आप चाहे तो बिना कलर के भी इस मिठाई को बना सकते हैं, लेकिन अगर थोड़ा सा कलर यूज़ करेंगे तो ये मिठाई बहुत ही अलग दिखाई देगी, यानी कि एकदम रियल नज़र आएगी। तो बस इस तरह से थोड़ा सा टूथपिन यहाँ पर मैंने ले लिया है और इससे इसमें थोड़ा सा डिज़ाइन डाल दिया है। तो आप चाहे तो कलर वगैरह फूड कलर एक्स्ट्रा लेकर के इसके ऊपर थोड़ा सा सेट दे सकते हैं, वरना आप इसे ऐसे भी सजा सकते हैं। तो बहुत ही हल्का कलर ही मैंने यूज़ करा है, बहुत ज़्यादा कलर इसमें नहीं यूज करा हुआ है इस मिठाई में। तो इस दिवाली आप इस मिठाई को ज़रूर ट्राई करिएगा दोस्तों और कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी ये मिठाई कैसी लगी। अब एक मिठाई पर मैं थोड़ा सा सेट दे रही हूँ ब्राउन कलर का, ये पूरी तरह से ऑप्शनल है। अगर आप अच्छा दिखाना चाहते हैं और भी ज़्यादा तो इसे लगा सकते हैं या फिर इसके बगैर भी इसे बना सकते हैं, तो भी ये मिठाई बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त लगती है। और थोड़ा सा हम यहाँ पर रेड कलर यूज़ करेंगे, इसके ऊपर जो कलश के ऊपर रक्षा सूत्र बांधा जाता है उसके लिए मैं यहाँ पर थोड़ा सा इसे डिज़ाइन दे रही हूँ। ये सब पूरी तरह से ऑप्शनल है दोस्तों, अगर आप बनाना चाहते हैं तो बना सकते हैं, वरना इसके बगैर भी ये मिठाई बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती है देखने में भी और खाने में भी। तो लीजिए तैयार है हमारी झटपट से बनने वाली बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और अलग तरीके की मिठाई। तो दोस्तों मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों, thank you for watching.